Welcome back to learn at home, घर पर सीखो। तो फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
हाँ तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ carrot का halva. और carrot का halva तो इस विंटर सीज़न में सब लोग ही पसंद करते हैं और बच्चे बड़े बूढ़े सभी पसंद करते हैं। तो अभी आ रही है लाल कैरेट और लाल carrot का halva बहुत ही अच्छा होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले गाजर को अच्छे से वॉश कर लीजिए, उसके बाद उसको छिलके को छील लीजिए। और देखिए, ये आरव को भी बहुत पसंद है carrot का halva, तो वो भी मेरी हेल्प कर रहा है ग्रेट करने में। और बच्चे इस तरीके से आ, सीख भी जाते हैं कि ग्रेडिंग कैसे करते हैं। तो उसने लास्ट ईयर ही सीख ली थी और इस बार वो प्रैक्टिस अच्छे से कर पा रहा है। तो इस तरीके से हम अपने बच्चों को भी सिखा सकते हैं कि पेरेंट्स की कैसे हेल्प करें। और ये देखिए, वो अच्छे से ही ग्रेट कर रहा है और हम दोनों ने ही मिलके गाजर को ग्रेट कर लिया है। और इसके बाद हम लोग जाएंगे halva को बनाने के लिए। तो देखिए कितने अच्छे से उसने ग्रेडिंग कर दी है और मैं भी उसकी हेल्प कर रही हूँ। तो ये देखिए हलवा कैरेट ग्रेड हो चुकी है। अब हम जा रहे हैं halva को बनाने के लिए। तो halva को बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में लीजिए देसी घी। देसी घी कम से कम मैंने इसमें चार से पाँच स्पून डाला हुआ है, क्योंकि halva तो देसी घी का ही अच्छा लगता है। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे, जब ये घी पिघल जाएगा तो हम इसमें डालेंगे कैरेट। कैरेट को घी में डालने के बाद में अच्छे से हमें आ, मिक्स करना है। तो ये देखिए, मैंने डाल दी है ये कैरेट। हाँ, तो ये देखिए, जब तक ये कैरेट भूंज रही है तब तक मैं ये काजू और जो बादाम है उसको मैं तोड़ लेती हूँ और मैंने शुगर निकाल ली है, ठीक है। और आप कढ़ाई को ढक दीजिए किसी प्लेट की मदद से, जिससे कैरेट जल्दी से बफ जाएगी और जल्दी से वो अच्छे से पक जाएगी। उसके बाद जब ये कैरेट अच्छे से पक जाएगी, ये देखिए, इसको आप चलाते रहिए जिससे वो जले नहीं। आ, halva बनाने में थोड़ा टाइम तो लगता है, कम से कम इसको बनाने में आपको पंद्रह से बीस मिनट लग जाएंगे।
तो उसके बाद मैं इसमें डालूँगी ड्राई फ्रूट्स जो मैंने काजू बादाम को तोड़ के रखे हुए हैं। क्योंकि ड्राई फ्रूट्स मैं पहले इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि वो ड्राई फ्रूट्स में भी अच्छा भुंजा हुआ टेस्ट आ जाता है और उसमें दूध भी अच्छे से भर जाता है जब मैं इसमें दूध डालूँगी तो। आप यदि इसको बाद में डालेंगे तो ड्राई फ्रूट कच्चा रह जाएगा और उसका टेस्ट डिफरेंट आता है। तो मैं हमेशा पहले ही डालना पसंद करती हूँ ड्राई फ्रूट्स। तो मैंने डाल दिया। तो जब तक ये ड्राई फ्रूट्स पक रहे हैं और हलवा भी भुंज रहा है, तब तक मैंने निकाल दिया इसमें दूध, वो भी मलाई वाला। अच्छा तो इसमें मैंने डाल दिया है अराउंड वन लीटर दूध और मलाई भी उसमें काफ़ी सारी है। मलाई एक्चुअली दो लीटर दूध की है और क्वांटिटी ऑफ़ जो मिल्क मैंने डाला हुआ है अराउंड वन लीटर डाला हुआ है। तो कल मैंने लिया था दो लीटर दूध, उसमें से जितनी भी मलाई निकली है वो मैंने पूरी इसमें डाल दी है। प्लस दूध मैंने वन लीटर डाला हुआ है, जिससे कि अच्छा ही टेस्ट आएगा। फिर आप इस दूध को आ, मिक्स कर दीजिए पूरे हलवा में और इसको थोड़ा सा पकने दीजिए। इस समय आप चाहें तो फ्लेम को थोड़ा हाई भी कर सकते हैं, लेकिन आप इसको ऑब्जर्व करते रहें कि ये जले नहीं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है हलवा बनाते समय। ये देखिए अब इसमें उबाल आने लगती है। आप ढकेंगे तो उबाल भी आएगी। तो आपको ध्यान रखना कि ये चलाते रहिए बीच बीच में, जिससे कि वो जल नहीं पाए। और आप ढक भी रहे हैं तो ये तो ये देखिए थोड़ी थोड़ी देर में मैं इसको चला रही हूँ और नीचे से भी, साइड से भी आप चलाते रहिए, जिससे कढ़ाई में भी नहीं लगेगा। और इसको आप अब आप इसकी फ्लेम थोड़ा सा चाहें तो इसको मीडियम कर सकते हैं, क्योंकि हाई वाला काम हमारा हो चुका है। फिर इसमें मैंने डाल दिया है शुगर। शुगर आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए, यदि आप मीठा खाते हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा डाल दीजिए, मैंने तो नॉर्मल डाला हुआ है। और शुगर मैंने ली थी अराउंड बड़े वाले जो कटोरी होती है उसमें से मैंने ली है हाफ़ बाउल। ये देखिए, अब ये चल के तैयार हो गया है। चलाते चलाते ये गाढ़ा हो जाता है। तो ये अब तैयार होने वाला है थोड़ी ही देर में। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये अब एकदम रेडी होने वाला है। तो देखिए ये एकदम रेडी हो तो अब हम इसको निकालते हैं सर्विंग बाउल में। और सर्विंग बाउल में जब आप डालते हैं हलवा तो उसके ऊपर से यदि आप चाहें तो थोड़ा बहुत काजू बादाम लगा सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा ऊपर से लगाया हुआ है। और ये देखिए एकदम बढ़िया गर्मा गर्म गाजर का हलवा रेडी हो गया और मैं जा रही हूँ इसको टेस्ट करने। आप लोग भी टेस्ट करिए, बनाइए और कमेंट शेयर कीजिए। Thank you thank.